दोस्तों रामराम सोलांग वेली से आप 900 मिटर इदर पार्किंग है पार्किंग एरिया से सिध्य आएंगे तो यहां पे बड़ा सा सिविलिंग है उसके उपर जर्ना गिर रहा है और आप दो लगबग 2 किलो मिटर है यह गोड़े पे आएंगे तो पांच सुरुबे चार्ज लगेगा अब पैसा बचाना और फ्री में ट्रेकिंग करनी है तो आप इस रास्ते से आ सकते हैं एक बार चारो तरफ का व्यू दिखा दो अब जो अब आपको दिखाते हैं ट्रेकिंग ट्रेकिंग जो भी ट्रेकिंग है आपने यूटूब पेर देखियोंगे उनकी व्यूटियो कॉलिटी जाता बढ़िया होती तो अच्छी लगती है हमारे वाड़ा मोबाइल है तो थोड़ी कमज़ोर लगी कि है यह है ट्रेकिंग एकन यह मैं आपको बता जितना यह प्रकरति का अनन्द यह जर्वाइज से लोगे और बदी आनंद से चलो प्रव्यिते यह देखो सामने सुदिखो आप लिट दिखा वी दिखाओ यह दिखाओ झाले तो हाँ आगे चलो आगे है क्या रस्ता आगे इधर से आओ आप ये ये सी ता ये अभी मैं बदा रहा हूं आपको शाक्षात बोले नात बठें और उनके उपर 24 गंठे जर्मा चलता है मतलब 365 दिन 365 दिन 24 गंठे दर्शन के नाते हैं भी बोले नात के ये ये देखो प्रत्रति काई कमाल है पत्थर के उपर गास उगड़ी पत्थर के उपर गास उगड़ी उपर है बाई लोगा राम राम अबार आपा हां सोलांग वेली और ठेक शिवलिंग है वड़ो सारगो बीग उपर पड़ा जर्नो और इक लिए जाबा के लिए है आपनो गड़ेड़ा जाए पाड़ी गोड़ा हुए आपनी साइड में वो गड़ेड़ा जोड़ेगी हुए तो अब की बार में जो आया ने में गोड़ो लियो वनी एक गोड़ा रिपेली पान सो जना च्यार जना हां रिप्या हुआ है किता दो जार तो अब की बार पैदल बार ट्रेकिंग ही कर रहे हैं आप तो थोड़ देर बाद में देखो बार दिखा हां ए भाई लोग तीन दूशेरियों है रहे हैं गिलन अबर देर भाई राम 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 आगा को भी अलग दिखा हां झाल